कि अब आज अब आज अब आज अब आज दो फैंस में देवराज फिस्ट वागत करता हमें यूटूब चैनल जिसका नाम है देवराज फितनेश कलब और आज हम बात करने वाले एक नए टोफिक में मतलब की हमें मोटा और बलकिंग साइस करने के लिए क्या खाना होगा तो कुछ लोग आज बात करते हैं वैसे तो कि कुछ लोग ऐसे पहले से मोटे हैं और कुछ लोग मोटा होना चाहते हैं तो उनके लिए क्या बैस्त है कि जो लोग ये पल्किंग साइज के लिए हैं तो इस दाइट में हम आज इसमें हम एक पाउडर बनाएंगे तो अपना जो देशी नंगता है कि इसमें हम अपना प्रोटीन काब वेट गेंडर साथ कुछ यूज करेंगे तो इसमें कैसे बनाएगे आजकल वैसे तो बहुत से समान आ गए हैं स्प्लिमेंट आ गए हैं वेट गेनर आ गया है जो हमतोर पर आजकल लोग हाथ गोई यूज करता है बट यूज तो करता है पर लेकिन उसको अच्छे से यूज नहीं करबाता और क्या कारण होता है वह का मैं आपको बाद में बताऊंगा पहले को बात करते हैं कि आप मोटापा करने के लिए अपनी बोड़ी में फैट यूज चढ़ाने के लिए क्या करोगे जो लोग पतले होते हैं तो हमें पोडर बनाएंगे पोडर किस तीज का पोडर बनाना है हमें हमें चाहिए होगा चने सोया बीन और थोड़ा जों जों जिसको हम जों बोलते हैं जों का पाउडर ठीक है तो हमें करना क्या है हमें सबसे ज्यादा लेना है हमको सोया बीन और चन्ने और थोड़े से अपने जों तो करना क्या है हमें दो समार्के चलो आपको जितना भी बनाना है आपका जितना भी बजट्ट है किलो बनाना है लेड़ किलो बनाना है दो बनाते हैं तो हमें एक किलो चाहिए गें सोय और उसके बाद चाहिए अधी किलो चाहिए हमको चने और आप ले लिए यह भाइशो से 300 ग्राम अपना जो ठीक है योगा आता भी ले सकते हैं आप ठीक है तो हमको ऐसे अपस्भूत लेना है आपको और इसको अच्छे से ब्लेंडर कर लेना है या पिसी चक्के पर पिसवा लेना है आपको जितना आप बनवाना चाहते हो यह जादा बनवाओगे तो बैस रहेगा क्योंकि थोड़ा सा तो चक्के वाला ब्लेंडर कर लेना है अपने घर में है मतीन तो उसमें यूज ब्लेंडर ली जीए ठीक है तो उसके बाद आपको अगर आप इसको ऐसे यूज करोगे तो ठीक अगर आपको ऐसे अच्छा नहीं लग रहा है खाने में तो आप इसमें गेनातना क्या बोलते हैं कि चोकलेट पाउडर मिला सकते हो या मिल्क यूज कर सकते हो तुसका मिल्क होता है जो पाउडर होता है वो मिक्स कर सकते उसमें अच्छा कोफी पाउडर मिक्स कर सकते हो जिससे कि आपको इसका कैस्ट बेकार ना लगे और आपको तो खाने में कोई प्रोलम नहीं हो पीने में प्रोलम नहीं तो इससे आपके बोड़ी में एक अच्छा वेट बढ़ने लगेगा आपको यह तब मिलने लगेगी तो कुछ लोग देसी नुखसे वेगरा भी यूज करते हैं पर वह अच्छे से मान की जिलिए किसी ने आपको दूज करता है कि आपको यह चीज अपको यह चीज करना है तो हैसा कुछ नहीं है कि आपको किसी के डेसी नुखस मताया आप आप पूर नी सिर्फ यही चीज खाओ और उसके बाद आप ना खाओ को आपको कैसे बोरी में फैट आएगा तो पूसको आपको यूज कैसे करना है तो आपको जब आप अच्छी डाइट लोगे अच्छी डाइट खाओगे खाना अच्छा खाओगे तभी आपकी बौड़ी में चेंजिंग आएगा यह नहीं है कि आपको किसी ने देश्य नुप्सा बताया आप उसको यूज कर रहे हो यूज कि यारा यूज किये जारो कालन से आपकी बोड़ी में फैट स्टा फैट और फडर वगिरी की कमी हो जाती है जिससे आपकी बोड़ी में स्टायज वगेरह नहीं आ ता यहीं कालों होता है कि आप बोड़ी पल्क नहीं कर पाते मुट्टे ही नहीं तो पाते फ्रेंस अधर और आप कोई भी सेना यूज कर रहे हो या फिर अपना देशी नुक्ता यूज कर रहे हो कोई भी ठीक है जैसे अभी मैंने यह देशी नुक्ता बताया कि आप चने तोया बीन और थोड़ा जो लिंजिए और उसका पाउडर बना लीजिए हाँ पाउडर बनवाने के बाद आपको इसको भूनना भ हो गया अपना कोफी पाउडर हो गया या फिर चोकलेट पाउडर हो गया मिल्क पाउडर हो गया कोई पी जो भी आप इसमें यूज करना चाहते हो जिससे कि आप उसका टेश्ट खाने में अच्छा लगे पीने में अच्छा लगे तो आपको यह ऐसे करना है तो आप डाइ मेंट ले रहे हो या पर कहना कोई भी जेती सी उतकर यूgrass कर रहे हो तक तब आपको डाइट भी अपनी अच्छी और यूज़ रहे गया गर्णा आपको चीछ जिरल तक बार्गेушना और जांबनिया ऐगा यही कारण होता है जो मैंने हुआligt स्टारिई में बता है तापको यही कार्ण हुता है कि आप अच्छे से कोई भी चीस यूज नहीं करते हो इसी कार्ण से आपकी बोडी जास नहीं हो पाती है आपका वेड जास आपको अपर थे इस कार्णgesetz आपकी बोडी नहीं बन पाती, तो बोडी बनाने के लिए हमेरे सबसे पहले तो बल्क होना पड़ता है, मतलब मोटा होना पड़ता है, मोटा होने के बाद हम बोडी कटिंग भीरा करते हैं, बोडी में तब जाके हम बोडी बनने लगती है, हमारी जो लोग सोचते हैं कि कहना भाई बोड़ी में इन चीजों को खाने से फैट आजाएगे तो प्रैंस वो बिल्कुल गल्फ है अगर आपकी बोड़ी ने फैट ही नहीं आएगा तो आपकी बोड़ी कैसे देन होगी कैसे आपकी मसल आएगे तो आपको सबसे पहले आप जितना फैटी होना चाहते हो उतना हो जाएगे और उसके बाद आप ने मसल करने की खोश्च करिए मतलब फैट लूज करना शुरू कर दीजिए जिसमें हमारा मसल रह जाएगा तो यही है हमारी आज की बाद आप से कि आप लिए देशी नुपसा अपना यूज कीजिए चने और तोया बीन और जों ठीक है इ वद्द मिलेगा आपको अच्छी चीजह मिलेगे आपको बोडी को जोट होगी और आपकी बॉड़ी उटा होना शुरू कर देगी टो प्रम अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लिज लाइक सब्सक्राइब किया मेरे चैनल को थेपक्त सेटतर है झाल झाल